हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कैसे domain को हम hosting से कनेक्ट कर सकते हैं। मेरी पिछली वीडियो में मैंने आपको domain और hosting का डिटेल्स में बताया था आसान से शब्दों में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक domain और hosting को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरा domain है hosting tuition dot com. Domain का मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था। ये मेरा domain है hosting tuition डॉट कॉम। अब ये hosting से कनेक्ट नहीं है, तो देखते हैं कि website में क्या शो करता है। आइए, तो ये जैसे मैंने अपने domain को सर्च किया वेब ब्राउज़र में, तो मेरे website में कुछ भी शो नहीं हो रहा है, ये सिर्फ ये एरर दिखा रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं। और अब इसको जब हम hosting से कनेक्ट करेंगे तो उसके बाद हमारी website कैसे लाइव होगी। तो आइए हम देखते हैं कि hosting से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये domain आपने परचेज़ कर लिया, अब आपको परचेज़ करना पड़ेगा hosting. यस, आपने सही सुना, आपको hosting परचेज़ करना पड़ता है जिसके प्राइस शुरू होते हैं two hundred forty rupees per year से। तो कुछ कंपनीज आपको अलग-अलग प्राइस में ये hosting जो है प्रोवाइड करवाती है। मैं इंडिया hosting डैडी से ये डॉट कॉम से परचेज़ करता हूँ अपनी hosting सर्विस। इवन मेरे क्लाइंट्स भी वहीं से लेते हैं बिकॉज उन वहाँ से मुझे टू फोर्टी रुपीज़ पर ईयर में जो है hosting मिल जाती है। इवन जो अप टाइम है वो 99.99% रहता है, तो we don't face any issues. So आइए देखते हैं, जैसे कि इंडिया hosting डैडी से मैंने अपना ये परचेज़ किया hosting और उन्होंने मुझे कुछ डिटेल्स भेजी है, जैसे ये यूज़र नेम, ये पासवर्ड और ये देखिए यहाँ पे नेम सर्वर्स। तो अब इन नेम सर्वर्स का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए आपने अगर domain ख़रीदा है कहीं से भी, बिग रॉक, गोडैडी, होस्टिंगर, होस्टीपल, होस्टगेटर, कहीं से भी अगर आपने अपना domain परचेज़ किया है तो आपको अपने domain पैनल में लॉगिन करना होगा। तो आइए, जैसे कि मैंने बिग रॉक से अपना domain परचेज़ किया हुआ है, तो आइए मैं लॉगिन करता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद आपके domain पैनल में कुछ इस तरह से सेटिंग्स सामने आएंगी, जैसे कि privacy protection, name servers, child name servers, इस तरह से सेटिंग्स आपके domain पैनल में शो करेंगी। अलग-अलग कंपनीज़ का अलग-अलग पैनल में जो होता है सेटिंग्स होता है, वो आपको ढूंढना पड़ेगा। तो आपको nameserver का ऑप्शन ढूंढ के nameserver के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे मैंने nameserver के ऑप्शन में क्लिक किया है, nameserver के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करना है अपने nameserver. तो आइए, जैसे कि मुझे अपने hosting कंपनी से जो nameserver मिले इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और हाँ, पेस्ट करने के बाद ध्यान रखिएगा कि आगे और पीछे कोई स्पेस ना रहे। तो पेस्ट करने के बाद आपको इसको सेव कर देना है। तो उसके बाद एक से दो घंटे में आपका जो domain है वो आपके hosting से कनेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि अभी हम nameserver पेस्ट कर दिया domain पैनल में, तो आइए हम देखते हैं कि हमारी website कैसी है। तो अभी देखिए, ये मैंने website पर क्लिक किया और ये हमारी website लाइव हो गई। एक तो हो गया प्रोसेस nameserver के थ्रू, और दूसरा प्रोसेस मैं आपको एक और बता देता हूँ।
अगर आपकी कंपनी आपको name server नहीं देती, सिर्फ एक ए रिकॉर्ड, एक आईपी आपको प्रोवाइड करती है, तो तब भी आप name server जो है आप domain को hosting से कनेक्ट कर सकते हो। वो कैसे कर सकते हो, ये आपका जो आईपी आपको कंपनी ने प्रोवाइड किया है, तो इस आईपी को आपको अपने domain पैनल में जाना है और वहाँ पे जो कंपनी के डिफ़ॉल्ट name server है, जैसे मेरे बिग रॉक के डिफ़ॉल्ट name server है, उसको मैं यहाँ पे अपडेट करके रखता हूँ। अपडेट करने के बाद मैं डीएनएस सेटिंग्स में जाता हूँ, जिस तरह की ये देखिए मेरे डीएनएस सेटिंग में मैं गया और यहाँ पे जाके मैंने अपनी आईपी को पेस्ट कर देना है, पेस्ट करके सेव कर देना और मेरा domain जो है वो डायरेक्टली आईपी पे पॉइंट करने लग जाएगा बिना ये name server पेस्ट किए। तो दो तरीके से आप domain को hosting से कनेक्ट कर सकते हो। पहला हो गया जो name server आपको hosting कंपनी प्रोवाइड करती है, और दूसरा अगर hosting कंपनी ने आपको आईपी दिया हुआ है तो आईपी के थ्रू भी आप अपने name server update कर सकते हो। तो इस तरह से आपका domain जो है hosting से कनेक्ट हो जाएगा और आपकी website जो है वो एक से दो घंटे में लाइव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please comment, like, share, subscribe जरूर कीजिएगा।